जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल में। साथियों, यूपी ट्रिपल एस वीडियो की परीक्षा का आप सभी लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हो, क्योंकि इसमें अगर बात करें सिलेक्शन लेना आसान है। आसान क्यों है मैं आपको बताऊँगा। अब मैं कहता हूँ कि बिल्कुल हलवा सिलेक्शन लेना तो बिल्कुल हलवा तो कोई चीज़ भी नहीं होती है, लेकिन हाँ और एग्जाम जो अब वैकेंसी आ रही है या आएँगी या जिनमें अभी हाल फिलहाल में आपने पेपर दिया है, उससे आसान है वीडियो में सिलेक्शन लेना। क्यों आसान है मैं आपको बताऊँगा, ठीक है साथियों। और कब इसकी परीक्षा है ये भी मैं आपको यहाँ पर इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और आप सभी को मालूम होगा कि मैं भी यूपी ट्रिपल एस वीडियो की तैयारी कर रहा हूँ और मैंने दृढ़ संकल्प ले लिया है कि इस बार इस बार वीडियो बनना है, यानी कि इस वैकेंसी में सिलेक्शन लेना है अंतिम रूप से, और कोई कट ऑफ की झंझट नहीं होना चाहिए कि एग्जाम के बाद मुझे कट ऑफ की देखना पड़े कि मैं इतने नंबर मेरे बन रहे हैं भाई, क्या मैं आ रहा हूँ कट ऑफ के अंदर या नहीं आ रहा हूँ, ठीक है। ये टेंशन मुझे और मैं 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 कहूँगा कि आपको भी ये टेंशन साथियों लेना ही नहीं है, क्योंकि पेपर ही इस बार मुझे और आपको ऐसा देना है, आपको भी, सिर्फ मुझे नहीं, ऐसा देना है कि टॉप रैंकर आप लोग बनो साथियों, ठीक है। जो लोग भी इस चैनल से जुड़े हैं वो टॉप में आए, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, आप सभी को पता है कि प्रस्तावित परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम प्रश्नगत परीक्षा वस्तुनिष्ठ वस्तुनिष्ठ प्रकार की होगी, बहुविकल्पीय प्रकार की होगी, जिसमें एक प्रश्न पत्र 300 अंकों का होगा, ठीक है, यानी कि पूरा जो प्रश्न पत्र होगा 300 अंकों का होगा। प्रश्न पत्रों में 50-50 प्रश्नों के तीन खंड होंगे। वो तीन खंड कौन-कौन से होंगे आपको यहाँ पर पता है, हिंदी आएगी। देखिए साथियों, लेखन ज्ञान पर आपको फोकस करना है, ऐसा नहीं जो आप जो आपने यूपीएसआई में हिंदी पढ़ी थी वो हिंदी आएगी, बिल्कुल हिंदी आएगी, पचासी परसेंट वही हिंदी आएगी, लेकिन पंद्रह परसेंट या दस परसेंट लेखन योग्यता से संबंधित प्रश्न आएंगे, ये भी आपको ध्यान रखना है। पहला खंड हो गया, दूसरा खंड आपका सामान्य जानकारी हो गया, तीसरा खंड आपका रीजनिंग हो गया। इन सभी के प्रश्नों की संख्या 50 50 50 आएगी, यानी कि 150 का पेपर होगा। और जो होगे ना दो नंबर का एक प्रश्न होगा, यानी कि 100 नंबर 100 नंबर 100 नंबर 300, यहाँ पर 300 नंबर की ये पूरी परीक्षा होगी, जिसमें आपको दो घंटे का समय साथियों दिया जाएगा। पहली बात यहाँ पर क्लियर हो गई। क्या नेगेटिव मार्किंग है ये भी हम लोग देख लेते हैं। उपरोक्त परीक्षा हेतु नेगेटिव मार्किंग अर्थात ऋणात्मक अंक दिए जाने का भी प्रावधान है। दो प्रश्न गलत होने पर एक सही प्रश्न भी कट कर लिया जाएगा। बहुत ही खतरनाक नेगेटिव मार्किंग है यहाँ पर, तो गलत आपको अटेम्प्ट भी नहीं करना है। ये आप लोग देख सकते हो कौन-कौन से आपके चैप्टर आएंगे साथियों, ठीक है। चैप्टर यहाँ नहीं, यहाँ बस ऐसे लिख दिया गया है, सामान्य जानकारी, सामान्य बुद्धि, हिंदी और लेखन योग्यता, यानी कि आपको कुल मिला के सब पढ़ना है। हाई स्कूल लेवल यहाँ पर बताया गया है। जनवरी का पूरा महीना आपका चला जाएगा, परीक्षा की कुछ भी हालत यहाँ पर कंफर्म नहीं हो रही है, जनवरी में नहीं होगी, फरवरी में नहीं होगी, ठीक। मार्च के शुरू में जो है वो इसकी परीक्षा हो सकती है, मार्च के शुरू में हो सकती नहीं बल्कि नाइन्टी परसेंट मुझे, मुझे ऐसा लग रहा है कि परीक्षा इसकी मार्च के पहले सप्ताह में लगभग आपको हो जाएगी, यानी कि फरवरी के मिड में आपको मालूम पड़ जाएगा परीक्षा कब है, क्योंकि परीक्षा से पहले सूचना दी जाती है कि भाई दस दिन बाद, पंद्रह दिन बाद आपकी परीक्षा है, तो कोई नोटिस निकाला जाएगा फरवरी के एंड में और मार्च में आपकी परीक्षा ले ली जाएगी। तो साथियों इसमें आपको समय बहुत मिल गया है, क्योंकि 2018 में जिन लोगों ने एग्जाम दिया था कई सारे ऐसे लोग होंगे जिन्होंने तैयारी छोड़ दी होगी और कई सारे ऐसे लोग होंगे जो तैयारी को कंटिन्यू करते आए होंगे। लेकिन जो तैयारी को कंटिन्यू करते हुए आएंगे उनके लिए तो ये परीक्षा आसान करना बहुत मतलब ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि इस 2018 वाली में, अ, 2018 वाली जितने भी कॉम्पिटिटर थे, ग्रुप डी की दो बार वैकेंसी आई उसमें सब छट जाएंगे, एनटीपीसी की बम्पर वैकेंसी आई थी उसमें सारे लोग छट जाएंगे, जो कॉम्पिटिटर बेस्ट बेस्ट होंगे, जो ऊपर की क्रीम होगी वो तो सब निकल गई। ग्रुप डी की दो वैकेंसियों में निकल गई और एनटीपीसी की वैकेंसी में निकल गई, यूपीएसआई की वैकेंसी में निकल गई है, और जो लेखपाल की वैकेंसी आई है वो भी कंप्लीट ही हो जाएगी छः सात महीने में, ठीक है, तो वो भी सारी क्रीम निकल जाएगी। तो अब बचा क्या, नीचे की खजोड़ ही तो बची, और नीचे की खजोड़ ही तो है हम और आप, तो हमारा और आपका भी सिलेक्शन हो जाएगा इस वीडियो वाली वैकेंसी में। यही मैं आपको बता रहा था कि बाकी वैकेंसीज के मुकाबले में इस वैकेंसीज में सिलेक्शन लेना आसान है उसके मुकाबले में, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं बिल्कुल बिना पढ़े आप चले जाओ तो आपका हो जाएगा, बिना पढ़े भी नहीं होगा साथियों, ठीक है। तो अगर आपको देखिए वीडियो एक बहुत ही अच्छा पद होता है, बहुत ही सम्मानजनक एक पद होता है, ठीक। सैलरी कम होती है, सैलरी की हमें आपको चिंता नहीं करना, एक सम्मानजनक पद मिल जाए और इतनी सैलरी मिल जाए कि हमारी और आपकी दाल मखनी चल जाए, आराम से दाल रोटी चल जाए, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। और कोई भी आ, मतलब कोई भी अगर दिक्कत आए तो वो सारी दिक्कत आ जाए और सारी हमें फैसिलिटी मिले, तो वो इस सब जॉब में है साथियों, सम्मान बहुत मिलेगा, ठीक है। क्योंकि गांव गांव के लोगों से या अगर बात करें तहसील या ज़िले के लोगों से जो सम्मान मिलेगा वो बहुत ही ज़्यादा मिलेगा साथियों। तो इसके बारे में आपको सोचना है। तो इसमें एक सिलेक्शन इस बार लेना है, तीन सब्जेक्ट पर पकड़ बनानी है और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाना है साथियों, अगर हमें और आपको सिलेक्शन लेना है। मैं भी आपको बताऊंगा, ठीक है, मैं भी आपको बताता रहूंगा मेरी तैयारी कितनी हो चुकी है। अभी तो खैर इलाहाबाद हाई कोर्ट का पेपर है ग्रुप डी वाला, तो उसकी तैयारी में लग गया हूँ। इधर मैंने पंद्रह दिन उसको ही दे दिए थे सारे, क्योंकि उसमें मैथ एक्स्ट्रा आना है और इंग्लिश एक्स्ट्रा आना है, तो वो थोड़ा बहुत अभी मैं पढ़ रहा हूँ। बाकी अगर बात करें हिंदी और इसकी रीजनिंग मेरी पूरी कंप्लीट हो चुकी है, करंट अफेयर भी ठीक ठाक हो चुकी है, सामान्य ज्ञान बस मैं पकड़ बना रहा हूँ, जैसी बन जाएगी अच्छा स्कोर आने लगेगा तो वो भी मैं आपको साथियों ज़रूर बताऊंगा। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा और वीडियो को एक बार हो सके तो शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।